Hello friends, you are most welcome in my YouTube channel Adarsh Institute of English. आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे लिटरेरी टर्म्स का सेकंड पार्ट। इससे पहले जो वीडियो थी उस वीडियो में हमने डिस्कस किया था अफेक्टिव फैलेसी। तो आज की इस वीडियो में हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला नेक्स्ट लिटरेरी टर्म्स। यह है Anachronism. Anachronism जिसकी हिंदी होती है काल निर्धारण त्रुटि। डेफिनेशन देखते हैं। It is an error, ये एक एरर होती है किसमें, इन क्रोनोलॉजी में, और या something located at a time, या उस कुछ वस्तु में समथिंग जो कि उस समय लोकेटेड हो, when it could not have existed और ऑकर्ड। मतलब ऐसी कोई बात कही जाती है या ऐसा कोई सेंटेंस बोला जाता है जिस समय वो एग्जिस्ट नहीं हो सकता, मतलब जिसका अस्तित्व ना हो। एग्जाम्पल से क्लियर होगा। एग्जाम्पल पहले ये देखें, if a painter paints a portrait, यदि कोई पेंटर है और वो किसी चित्र या कोई चित्र बनाता है, उसका पेंट करता है, किसका, अरस्तोटले यानी अरस्तु का। यदि कोई पेंटर अरस्तु के चित्र को पेंट करता है and shows him wearing a wrist watch, watch और वह उसे एक हाथ की कलाई पहने हुए दिखाता है, it would be an example of anachronism. Clear हो गया। अगर कोई पेंटर है, वह पेंटर कोई पेंटिंग बनाए या किसकी, अरस्तु की पेंटिंग बनाए और अरस्तु को घड़ी पहना हुआ दिखाए, तो ये कहलाएगा Anachronism. क्यों? क्योंकि जिस टाइम पे अरस्तु का अस्तित्व था, जिस समय अरस्तु रहते थे, उस समय घड़ी का आविष्कार नहीं हुआ था। तो वही तो है ये कि it could not have existed और ऑकर्ड, उस समय जब ये एग्जिस्ट ना करता हो। एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए तो एग्जाम्पल ये हो जाएगा, क्लॉक हैज स्ट्राइकन थ्री, घड़ी ने तीन बजाए हैं। वैसे तो सेंटेंस लगता होगा सही, घड़ी अब है, लेकिन जो विलियम शेक्सपियर थे जिनका प्ले था एक रोमन प्ले जूलियस सीजर, इसका एक्ट टू और सीन वन, उसमें ये लाइन बोली गई है क्लॉक हैज स्ट्राइकन थ्री। तो जिस समय ये प्ले लिखा गया था या परफॉर्म किया गया था उस समय वॉच का आविष्कार नहीं हुआ था। तो ये क्लियर हो गया कि जो ये आपका figure of sorry literary term है Anachronism, उसमें ऐसे सेंटेंस में ऐसी किसी बात को बोला जाता है, किसी घटना को बताया जाता है जो कि उसमें एग्जिस्ट ना करती हो। अब आता है नेक्स्ट Anacoluthon.
Anacoluthon, जिसकी हिंदी होती है क्रमदोषी वाक्य। हिंदी से स्पष्ट, स्पष्ट है कि सेंटेंस में कोई, सेंटेंस के क्रम में कोई दोष हो। एग्जाम इसकी डेफिनेशन है, it is a broken sentence, ये एक टूटा हुआ सेंटेंस होता है। मतलब एक सेंटेंस कैसा होगा, टूटा हुआ, which lacks a grammatically sequence, जिसके ग्रामेटिकली सीक्वेंस में क्या होगा, लैक्स होगा, अभाव होगा। मतलब सेंटेंस इस तरह से टूटा हुआ होगा कि उसमें जो ग्रामर का जो सीक्वेंस है, क्रम है, वो खराब होगा। ग्रामेटिकल सीक्वेंस क्या मतलब, जैसे कि पहले आता है सब्जेक्ट, फिर आती है हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद मेन वर्ब, उसके बाद आता है ऑब्जेक्ट। ये तो ये क्रम नहीं होगा उसका, ये क्रम खराब होगा। सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा तो पता चला ऑब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट आ गया और वर्ब आ गई, फिर सब्जेक्ट आ गया, ऐसा कुछ। तो वही है ये Anacoluthon. तो पूरी डेफिनेशन फिर से देखते हैं। It is a broken sentence, ये एक टूटा हुआ सेंटेंस है, which lacks a grammatical sequence, जिसमें ग्रामेटिकली सीक्वेंस का अभाव होता है, और एन एब्रप्ट चेंज, और अचानक से, एब्रप्ट मीन्स एब्रप्ट होता है अचानक, चेंज परिवर्तन, या कोई अचानक से परिवर्तन आ जाता है with in a sentence, sentence के अंदर, from one syntactic structure to another, मतलब अचानक से सेंटेंस में इस तरह से चेंजिंग आती है कि सेंटेंस दूसरा बन जाता है। वही बात हो गई, पहले सब्जेक्ट आ गया, फिर आती है वर्ब, फिर आएगा ऑब्जेक्ट, पता चला फिर सब्जेक्ट आ गया, ऐसी कोई चेंजिंग होगी। एग्जाम्पल से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल है, I will have such revenges on you both that all the world shall, I will do such things. देखिए ये सब्जेक्ट है, I will have such revenges, ये आ गया ऑन बोथ you, सही है, इतना तो इतना सेकेंड्स में है। That all the world, all the world फिर सब्जेक्ट हो गया, सेल हेल्पिंग वर्ब फिर सब्जेक्ट आ गया, फिर वर्ब। इसका मतलब ये सेल के बाद में यहाँ क्या आना चाहिए था, आई नहीं होता, यहाँ पर क्या होता, सब्जेक्ट यहाँ पर होती मेन वर्ब, क्योंकि ये हेल्पिंग वर्ब है फिर मेन वर्ब। इस तरह से सेंटेंस में एब्रप्ट चेंजिंग है, ये अचानक से सेंटेंस में परिवर्तन हो गया। और बात करें इसकी, ये जो लाइन है ये कौन से प्ले में है, किंग लियर, जो कि उनका हिस्टोरिकल प्ले है, उसका एक्ट टू और सीन फोर में किंग लियर ने ये लाइन बोली है। किंग लियर ने ये लाइन बोली है, क्या है, I will have such revenges on both you, मैं तुम दोनों से ऐसा बदला लूँगा कि संसार भी याद करेगा कि हाँ मैंने बदला लिया था। उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल है, I can not believe Christmas is. अब देखिए आप, I can not believe, ये इतना हो गया, तुरंत आ गई ये हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब फिर आना क्या चाहिए थी, मेन वर्ब, तुरंत आ गया सब्जेक्ट। इस तरह से just have finished my shopping yet. तो देख सकते हैं आप ये एब्रप्ट चेंजिंग है, ये अचानक से परिवर्तन हो गया। ये सब्जेक्ट मान लें इसे, ये हेल्पिंग वर्ब, नेगेटिव वर्ड, फिर बिलीव वर्ब हो गई, क्रिसमस, फिर ये हेल्पिंग वर्ब, तुरंत फिर सब्जेक्ट। इस तरह से चेंजिंग होती है इसमें। उसके बाद आगे देखते हैं Anadiplosis. नेक्स्ट लिटरेरी टर्म है Anadiplosis.
जिसको हिंदी में बोलते हैं हम शब्दों की पुनरावृत्ति, और हिंदी क्या होती है? अंत्य पदानुवृत्ति, मतलब शब्दों की पुनरावृत्ति, शब्दों को दोहराना। डेफिनेशन है इट इज अ रिपीटेशन, ये एक रिपीटेशन है, मतलब पुनरावृत्ति है। किसकी? Of the final words of a sentence. जैसे कि कोई सेंटेंस है, सेंटेंस के जो फाइनल वर्ड्स हैं उनकी पुनरावृत्ति है। किस तरह से? या line at the beginning of the next. मतलब ये है, ये एक सेंटेंस है, मान लिया ये सेंटेंस है, ये वर्ड लिखे हुए हैं सब ये, तो इसके जो लास्ट वर्ड हैं उसको जो है सेकंड सेंटेंस जो है उसके स्टार्टिंग में रखा जाएगा। ये कहना चाह रहे हैं। डेफिनेशन को फिर से देखा जाए तो ये है कि it is a repetition of the final words of a sentence और लाइन, के एक सेंटेंस के या लाइन के जो फाइनल वर्ड्स हैं उनकी पुनरावृत्ति है सेकेंड सेंटेंस के स्टार्टिंग में। जैसे कि इसका एग्जाम्पल देखें आप, शी ओपेंड अ कैफे, उसने एक कैफे खोला, a cafe that ruined her financially. Financially मतलब उसने कैफे खोला, उस कैफे ने उसे फाइनेंशियली बर्बाद कर दिया। तो देखें इसे आप, ये सेंटेंस है, एक सेंटेंस के लास्ट वर्ड क्या है? अ कैफे, और जो नेक्स्ट सेंटेंस है इसके आ गई स्टार्टिंग में, तो यही कहलाता है क्या? एनाडिप्लोसिस। नेक्स्ट एग्जाम्पल है इसका, whenever you see a big red hexagon. देखते होंगे आप ये, अब ये वर्ड है लास्ट वाला, whenever you see a big a red hexagon, तो ये जो है लास्ट में ये, ये नेक्स्ट इस सेंटेंस का जो लास्ट वर्ड है और नेक्स्ट सेंटेंस के स्टार्टिंग में आ गई ये, तो ये क्या कहलाएगा? एनाडिप्लोसिस। और एक एग्जाम्पल है when I give, I give myself. अब देखिए आप, ये सेंटेंस के लास्ट में क्या है? I give, और सेकंड सेंटेंस के स्टार्टिंग में आ गया ये I give. उसके बाद में नेक्स्ट लिटरेरी टर्म है एनाग्राम। एनाग्राम जिसकी हिंदी होती है वर्ण विपर्यास या शब्द बदलकर नया शब्द बनाना, क्या होता है? एनाग्राम। डेफिनेशन है इट इज अ वर्ड, ये एक शब्द है और फ्रेज है। एनाग्राम जो है एक शब्द या एक फ्रेज होती है which is spelled by rearranging the letters of another word और फ्रेज। मतलब ये एक क्या है, एनाग्राम एक वर्ड होता है, एक शब्द होता है जिसे रीअरेंज करके दूसरा शब्द बनाते हैं। डे-, इसके एग्जाम्पल से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखिए पहला है गॉड। गॉड के जो लेटर्स तीन हैं जी ओ डी, हमने क्या किया, इसे चेंज करके क्या बना दिया, डॉग।
लेटर वही है, केवल क्या किया ना रिप्लेस कर दिया, जी को लास्ट में कर दिया, ओ बीच में ये डी इधर कर दिया, गॉड का हो गया डॉग। ऐसी स्टेट है, स्टेट के लेटर वही है लेकिन लेटर को चेंज कर दिया, क्या हो गया टेस्ट। ऐसी डस्टी का क्या हो गया स्टडी। और इलेवन प्लस टू तो क्या है ट्वेल्व प्लस टू। देखिए आप, ये तो तीनों क्या है लेट वर्ड हैं। गॉड का क्या कर दिया डॉग, स्टेट का टेस्ट, डस्टी का स्टडी। अब आप कहेंगे फ्रेज, तो ये फ्रेज होगी इलेवन प्लस टू। देखिए ई यहाँ पे इलेवन तो ट्वेल्व, आप ये सब देखेंगे लेटर वही हैं, केवल इन लेटर को चेंज कर दिया, रिप्लेस कर दिया, उससे ही बन गया दूसरा फ्रेज बन गया। तो ये क्या कहलाता है एनाग्राम। I hope इतना क्लियर हो गया होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।